हेलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल पीपल बायोग्राफी नोरा जम आपसे बात करने वाले हैं बोश्पुरी से जुड़ी एक और जानकारी के साथ तो चलिए दुर्तों शुरू करते हैं दिनेश लाल यादा और निरवा ने छोड़ दिया मरपाली को जी हाँ दोस्तों अमरपाली को दिनेश लाल यादा ने छोड़ दिया लेकिन कुछ दिनों के लिए सिर्फ एक फिल्म के लिए दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हो दिनेश लाल की 2014 निरवा हिंदुस्तानी आने के बाद हर फिल्म में अमरपाली के साथ ही की है और उस सब फिल्म में सूपर हिट है लेकिन 2017-2018 के बीच आने वाले फिल्म जिगर में अमरपाली नहीं हैं दोस्तों उस फिल्म के लिए दिनेश लाल यादाव एक नई अमरपाली को धूंड रही हैं दोस्तों उसमें अमरपाली का ना होने का ये कारण है कि उस कहानी की निर्मान में एक अलग लड़की के तला से जो अमरपाली जी पूरी नहीं कर पाएंगी इसलिए दिनेश लाल के साथ उस फिलम में शायद अमरपाली नहीं होंगी और दिनेश लाल की जोरो शोरो से कोशिश है कि एक अच्छी अभनेतरी अमरपाली से भी अच्छी अभनेतरी उस फिलम में लेकर आएं जिसे लोग जिस तरह देनेश लाल या तो निरववा को पसंद करते और अच्छी तरह पसंद करें दोस्तों निरववा और अमरपाले जी के फैन को किसी परकार के घबराने की कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि सिर्फ एक फिल्म के लिए ही दोनों अलग हो रहे हैं बाकी फिल्मों में साथ ही नजर आने वाले हैं इस कहाने की मांग के कारण अमरपाले जी से फिल्म में शायर नहीं होंगी या फिर आखिर में थोड़ा सा रोल दिखा दिया जा सकता है अमरपाले जी का दोस्तो क्या उस film को सफलता मिलेगे और बहुत ज़्यादा सफलता मिलेगे दिनिश लाल की हर film की तरह नीचे कमेंड बॉक्स में कमेंट जरूर करें कि आप चाहते हो जिगर फिलम में अमरपाली जी ना नजर आए या कोई और भी नेत्री नजर आए दोस्तों निक्षिच कमेंट जरूर करें धन्यवादेशी और जानका रिखले सुस्क्राइब करें पीपल वायगुराफिक